नमस्कार दोस्तों मैं हूं अनेल कुमार राजिक आप देख रहे हैं मैं सौली इसन चलिए तो आज हम आपको पढ़ाएंगे इवनिट डिजिट के पूरा चैप्टर खतम हो चुका है इवनिट डिजिट को हमने दो पार्ट में पढ़ा दिया है दोनों पार्ट की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है अब हम युनिट डिजिट के 10 most important question कराएंगे जो की exam के जरीए से बहुत ही important है तो आप वीडियो में बने रहिए और उन 10 question को अच्छे से समझे और करके देखिए ठीक है तो हम बताएंगे आपको किस तरीके से question किये जाते हैं बहु जरूरी है ठीक है जिसने भी basic की वीडियो नहीं देखियो तो वो description में जाके पहली first part और second part दोनों देखें फिर वो question लगा है तो उसको question समझे में आएंगे ठीक है चलिए तो सुरू करते हैं और सुरू करने से पहले आपसे एक गुजारस है अगर वीडियो आपको पसंद आए और helpful लगे तो अंत में हमारी वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और हमारे चैनल को भी subscribe कर लिए जिससे कि आपको notification सबसे पहले मिल जाएगा ठीक है चलिए तो सुरू करते हैं आज का अपना 10th question का target ठीक है complete करते हैं चलिए तो बनी रही है हमाई 317, 841, 741, इसकी एकाई का अंक क्या होगा आपको इसकी इन पर question दिया रहा होगा, ठीक है तो हम बताएंगे, तो हमने पहले बताया था आपको कि अगर किसी भी संख्या का एकाई का अंक चार है तो हमें सब इसके एकाई के अंक लेने पड़ते हैं, पहले वीडियो हम बता इक और है, देखो बिसम है न, 1713 में क्या है, बिसम संख्या है, इसका एकाई कांग क्या है, चार उसकी अगर देखो एकाई के अंक लेने पड़ते हैं, इसकी पावर क्या है, इसकी पावर है और ठीक है, बिसम है, इसकी 1713 में एक बिसम संख्या है, और एकाई कांग चार है अगर चार की power, अगर odd हो, तो इसका, क्या आता है, एकाईकांग, खुद बोच चार ही आता है, ठीक है, तो इधर चार लिख लेंगे, वह 615 है, इसमें इनी डिर जिट क्या है, 5, ठीक है, ओ पांच की power कितनी भी कर दी जाए, तो क्या होता है उसका कितना ये था 5 ही आता है ठीक है पांच कि पापर कितनी भी कर दी जाए तो इसका साक ही और फूर div is इसमें जीरो तो इसका इन्य डिजिट क्या होगा इसमें होगा जीरो ठीक है वीडियो जरूर देखी पहले तभी समय में आएगा ठीक है चलिए ठीक है इसका इन्य डिजिट क्या है जीरो अब देखते है नेक्स्ट कॉस्चन ठीक है अब दूसरा कॉस्चन है देखो क्या है 7 की घात 95 माइनस 3 की घात 99 ठीक है 58 तो इसका एकाई का अंग क्या होगा जह है देखो 7 है जह 3 हमना बताया था 23-88 करी की रूल 2 और 3 और 7 और 8 करी रूल बताया था किसी भी संख्या के एकाई के अंग में का 2-3-7-8 हो तो उसकी पावर कितनी भी कर दी जाए तो हमें उसके पा पंचान में भाग देंगे तो कितनी वाजदागा चारदु नहीं आठ एक बचा का पांधना हाझ लइई है और चारती बारह सेष कितर रई गमचा थीन जो भी सेष आता था था घृत की 17工 my ढख vandaag थे क्योंकि देखो रूल इसके लिए भी सेम है चार एक हम चार एक बचया चार दूर नहीं नहीं चार चोको सोला से इसके तना आया दो तो अब तीन की खाथ दो रख देंगे क्योंकि जितना भी भाग देने पर सेश आता था हम उसको उसकी पावर में रखते थे ठीक है अब दे से छाग चाहिए तो हम तीन मेंसे नो गटा दिए की तीन में उसके नहीं घटा देंगे चुर रूलेस कैसे तो पर सिर्ट और घृंप असम क्या से पावर में जितनी सरके को औто बहुं ठीक है इस तरीके से करते हैं अब देखते हैं next question तीसरा question कह रहा है कि 111 factorial में काई का अंक क्या होगा तो हमने बताया था आपको इस तरीके के question में पहले वीडियो में बताया था आप जरूर वीडियो देखिए फस्ट पार्ट और सेकंड पार्ट तभी कॉस्टन करिए हम बार बार कह रहे हैं नहीं तो समझ में नहीं आएंगे कॉस्टन ठीक है हमने बताया था कि अगर फैक्टोरियल एक से लिखे पांच चार तक तो ठीक ह होता है चार फैक्टोरियल के बाद अगर पांच फैक्टोरियल आता है किसी भी संग्या में तो क्या होता है उसका इनुरेजित क्या जाता है जीरो कि देखिए चार फैक्टोरियल तक तो कुछ नहीं होता चार फैक्टोरियल देखे लिखेंगे तो क्या एगा चार तीन दो एक तो ठीक है दो पंचे दस अब दस का एकाई का अंग क्या है जीरो अब जीरो को किसी में संख्या में आंगे भी आएगा multiply होगा तो क्या आता है जीरो होता है तो इस तरीकी से अगर पांच factorial की बाद या पांच factorial या उससे ज्यादा factorial में अगर एक आई का अंग पूछा जाया तो डारेक्ट क्या लिख देते हैं जीरो तो ठीक है देख लिजीए जीरो कौन से option में है तो इसका क्या आएगा जीरो ठीक है degrees website direito daarा आप एस आप एक आई का अंग क्या होगा हमें कुछ नहीं देखना है six ठीक की इतनी पीछाफ क्या हमें तो रसया किन स्में एक तो इक आई का आता है 5 पे आता है 5 पलास अब 6 6 की मelभब 6 की कितनी 6 । इक संक्या मैं 1 । 6 6 कि कितनी वी घात कर दो, 1 काइट किना किया है, 6 प्लस उसमें 1 काइट कि जोड़ने है, ठीकिए, अब यहाँ 2, तो 2 की घात कितनी है, 1 आई काइट किया है, 2 इसमें 853 तो हमें पता है कि 2 3 7 8 के लिए रूल किया है, 4 से भाग देते, पावर में सीधर 4 से भाग देंगे ऐठ सो 33 में, लिए 4 से भाग देंगे, चार दूनी 8, जितना भी 6 आएगा, ठीक है, 4 एकम 4, एक बचा, 4 लिए 4 ती 12, एक बचेगा, 6 कितना आएगा, एक, बैसे लिख रहा है, तीन मन लखे, तो 6 आएगा, छिसंब को इदर दो हांता है दो ही उता है तो 5 क्या तो पांचा किया किया होगा तो हमें देखे क्या है यह देखो सभी क्या है प्राक्तिक संख्या है एक से लेके निन्यावन में तक दीगी है उनका और कितना है क्या हो रहा है क्यूब हो रहा है घन मूल हो रहा है ठीक है और तो हमें इसका देखो पता है प्राक्तिक संख्याओं के घन मूलों का योग क्या होता है आपको पता हु प्रतम प्राक्त संख्यों के गनों का योग है। इसका फोर्मुला होता है यह है तो आप देखो न कितनी है अपनी 99 Яँँ तो 99 ए अब गुणा में देखो एन प्लस बन 99 plus बन 100 होल क्यूब ठीक है इसको अपन डिर्ट करेंगे इस तरीक से नहीं होतो इस तरीक से घर्डु तो दो से पचास बार गया अब 59 живों करेंगे तो कितना आएक जीरोय पन 45 हांसल आई चार 59 कायो देखो अब में क्या है इसमें एक आई का गाएँ जीरू अब जीरू की घाट कितनी एक डिया बही घखाएगा इसमें जीरू ही आयगा ठीक है इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं ठीक है यसमें लगए 25 लगाना है इसमें ऍक लगे तोसमें साथ के लिए रूल है वही लगाएगा ठीक है चार से भाग देंगे तो कितना से साख आएगा दैगा दो चार एकम साख एकम सकर मैं भाग लिया भाग अपन रखेंगे इहां डिन होकेश कोला करें यहां अब गुणा 6 की पावर 63 चैकी पावर कितनी भी उसका काई कांग क्या होता है छे रूस पता है हम लिए अब देखो तीन है अब तीन के लिए रूल आगा है क्या है चार से भाग देंगे 65 में चार से भाग दिया कितना आया चार से चार से चार एकम चार दो बचे 25 चार चार चेंग 24 से इसके तना बच एक 64 बार सूला बार जाए भाग दो तो तीन के गात करेंगे अब देखीए चाह्षिन एकाई कांग लेंगे तीचिंग उखान आलह ज़ेंगे, तु इस तरीके से इसका एकाई कांग निकाल सकते हैं आपको रूँस पता होने डिन n तो बिल्कुल समझ में नहीं आएगा ठीक है मैंने पहले ही आपको बता दिया कि डिस्क्रिप्सिंट वॉक्स में लिंक दी है जाके दोनों वीडियो देखी तभी समझ में आएगा ठीक है फिर लगाईए गास्टन अब देखते हैं एक पॉस्टन देखो क्या है कॉस्टन एक एक गुणए दो गुणए तीन गुणए चार गुणए पमात गुणए गुणए च्छे गुणए गुणए आल गुणए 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 गुणने दस सो, सो बटे सो कट जाएगा, ठीक है सो से, अब देखो एक बचा, तीन बचा, चार बचा, छे बचा, साथ, आठ, नो बचा, अब इनका सिंपिली गुणा कर दो, एक तीन, तीन चुकों, बारा, बारा में एक आई के आँग आए, दो, दो चक्के, बारा, बारा, बारा में एक आई के आँग आए, दो, दो सत्य, चार आए, चार आए, चार अठ, बारा, दो नम, अठारा, तो एक आई का आए, आठ, इस तरीके से हम कर सकते हैं, हमें सिंपिली उसके एक आई के ही अंक का गुणा करना होता है, तो हम उस तरीके से करते हैं, ठीक है, अब संख्याओं के गुडण खंडों में एकाई का अंक्य बताई के तो देखो सबसे छोटी अभाज्य संख्याओं क्या होती है दो एक तो है नहीं तो दो से लेकिन 999 वजा 999 तक कि अभाज्य संख्याओं के गुडण फंड होगा जैसे 2 से दूसरी 3 5 7 11 कितने तक 999 तक में एकंड का अंक्या उगा इसके गुड़न होती है तो सबसे पहले हमें हमें क्या देखना है इसमें 2 है और 5 है गुड़म्रा पैंच का गुड़न होगा तो क्या देखा दो पंचे 10 10 में एक आई कहा आता है, जीरो, अब जीरो आता है, जीरो किसी भी शंखिया में गुड़ा करेंगे, तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा, एउनिय डिजट हमारी क्या आएगी, जीरो, तो हमें आगे करने की जरूत ही नहीं, सीर्गा देख़ लो कि दो और पांच गुड़ान सबसे पहले तो हमें उबजर्व करना है कि कहीं इसमें 2 और 5 हो तो से देखो क्यूंकि 2 और 5 मिल जाएगा तो हमारा question वही हो जाता है क्योंकि हमें फिर बाकी कुछ नहीं करना पड़ता है क्योंकि इनकी संक्या अगर एकाई कांग हमें 2 दे दे और 5 दे दे तो 2 गुणा 5 10 हो जाता है और 10 के एकाई कांग जीरू होता है जीरू किसी भी संक्या में गुणा करेगा तो जीरू ही आएगा ठीक है तो अब देखते हैं 2 की पाबर 3 है 3 की पाबर 4 है अब देखो 2 की पाबर 3, 3 की पाबर 4 कितनी होती है 3 की पाबर 4 होती है 81 ठीक है 2 की पाबर 3, 3 की पाबर 4 देखो 2 की पाबर पहले बताँ यह ध। यह तेन की पावर 4 कितनी होती एक क्यासी तो दो की पावर एक क्यासी में लिख लेंगे अब देखिए दो की पावर एक क्यासी है तो दो का रूरल हमें पता है अब चार से भाग देंगे तो सेस केतना आएगा से इस एक आएगा ठीक है बीश चोकासी एक से बचेगा ठीक है तो अब क्या करेंगे हम इदर इसको मुटा के दो की पावर एक ही रखेंगे इसकी पावर में ठीक है दो की पावर एक दो ही होता है अब गुणा में अब देखो इसको छोड़ो इसको छोड़ो अब देखो पा 24 आता है ठीक है पांच की पावर कितणी की दीखो तो सीधरे लिखकर लिख देना है 5 की कल्तेται हो, 25., 25., 125, 25 कितनी की घ्र रहे है अब 2 की पावर एक 2 ही होगा 2 पंची 10 कितना देगा 10 अब 0 । इसकी unit जीट' के i0 कि इसंहि भी संख्या में कुणा करेंगे न कि इस थी चाहिक्त के लिए रड़ो clicking सग्षी तो तो हम इसंहिने होता है दो और व्याशत को द्जिट zij रहा हुप तो तो बस सीधह है उन्हें डिजिट के अलग दो 0 ठीक है अब देखते है नेक्स कोश्टन ठीक है अब देखे एक परकार कोश्टन है कि एक फैक्टोरियल की पावर एक फैक्टोरियल PLUS 2 FACTORIAL K rose 2 FACTORIAL PLUS 3 FACTORIAL K rose 3 FACTORIAL PLUS 100 FACTORIAL K rose 100 FACTORIAL इस परकार का QSSON है कि इस परकार के BANCH X X XI का YORK Sic자 का होगा तो हमें क्या करना है देखिए सबसे पहले आप देखिए एक FACTORIAL है और इसकी कितनी है एक FACTORIAL ठीक है हमें J SOLVE करना है 31 स्परस्ट्ट हम ने एक लिए मजारा धीडिक हो और है एक लिए फैक्ट्यूरियल की एक होता है एक लिए ज्ट इसमें युनिडिट के आएगा एक अब देखो गुणफॉसक्किल कितनी है दो गुणे एक उसकी power कितनी है? मलतला 2 facto किई power है? 2 गुण 1 घीत होगा तो 2 होगा तो 2 की power 2 उसमें दोदोनी 4 तीक है अब देखे 3 factorial 3 factorial की power 3 factorial तीक है? तो आब दिखो दो 3 factorial कितनी है? 3 गुणध 2 गुणध 1 ठीक है इसकी power क्या हजाए कितनी भी कर दे जाओ इए उनिट ज़ए कितनी आती है चे अब दो चार फैक्टोरियल तो फैक्टोरियल है 4 तेन चार गुड़े 3, गुड़े 2, गुड़े 1, ठीक है, समझ ना, और कुछ नहीं है, ठीक है, समझ जाओगी तो पेपर में और आसानी से कल दोगी, जल्ली देखते ही समझ जाओगी, ठीक है, यह मैं बता रहूं समझाने के लिए, ठीक है, इस की पापर किजनी, चार ती, बारा बारा दूनी, 24, अब 24 की पापर है, 24, लेकिन हमें क्या देखना है, सिर्फ एकाई कांक देखना है, तो चार की पापर क्या करेंगे, 24, अब देखो, चार की पापर अगर सम होती, तो क्या होता है, एकाई कांक, 6, हमने पहले पढ़ चुके है, ठीक है, चार की पापर अगर सम है उसका काई कांग चार है उसकी पावर सम है कोई भी संक्या तो इसका काई कांग की 6 आता है ठीक है अब देखिए 5 फैक्टोरियल पावर 5 फैक्टोरियल क्योंकि आंगे 5 फैक्टोरियल होगा 4 फैक्टोरियल होगा 6 फैक्टोरियल सो फेक्टोरियल तक है उसकी पावर सो फेक्टोरियल ठीक है अब पाँच फेक्टोरियल की पावर पावर पाँच फेक्टोरियल क्या है पाँच गोड़ें चार गोड़ें तीन गोड़ें दो गोड़ें एक ठीक है इसकी पावर केती है तो पंचो को बीस बीस तीस आश्टा जीरो घरी12 Bieunck Corona 2020 क्वाइए जीरो यह देखिये 5 और गुंडेंग दो का जब गुणा हो रहा है तो पाद दूनी दस्द रहा है 10 में क्या है जीरो अबोजीरो को गुणा 3 में करेंगे तब test made 0 आएगा और 4 में करेंगे तब भी 0 आएगा तो मतलब क्या होता है दर 0 की पावर क्या होती है 120 तो 0 की पावर कुछ भी तो प्लिब वी कि जिरो क्या हो पॉख तो एक एक आई का अंग क्या होगा जीरो क्योंकि अब देखो इधर 6 ही आ जाएगा ना 6, 4, 5, 4, 3, 2, 1 ठीक है तो 2, 5, 10 होगा ना और 10 का गुणा एक आई का अंग जीरो जीरो में किसी में भी गुणा हो तो जीरो ही आता है तो इसका एक जीरो की पावर कुछ भी धर्दो 6 फैक्ट तक है तो 100 फैक्टोरियल तक सभी का एक आई का अंग क्या होगा जीरो होगा जीरो अब देखिए एक आई के अंग पता करना है तो सभी के एक आई के जोड़ते हैं 5 फैक्टोरियल के बात 5 फैक्टोरियल से लेके 100 फैक्टोरियल तक के तो सभी के एक आई के जीरो तो हमें सब जोड़ना क्या है मैं सब जोड़ना है चार एक आई के आंग एक जोड़ देंगे चार जोल देंगे एक चार पांच होगा पांच है AI 11 जे 17 क्या गया 17 17 में काई कांग क्या है साथ ठीक है तो इस तरीके से हमें इसका एकाई कांग निकाल सकते हैं हमें कुछ नहीं देखना है समझ लो कि पांस फैक्टोरियल के बाद जितनी भी संख्या आएं और या पांस फैक्टोरियल मतलब चार फैक्टोरियल के बाद जितनी भी स इसका 4 इसका 6 6 6 12 12 5 17 17 में काई का है साथ ठीक है इस से कोई मतलब नहीं होता है फिर ठीक है इस तरीके से हमारा ए मतलब दस question होगा turret complete हो गया और दस ही important question है ए देखिए ए question उस बच्चे को समझ में आया हो जिसने पहला वीडियो देखा हो और दूसरा वीडियो देखा होगा ठीक है उसके basics मैंने फर्स्ट पार्ट में और सेकेंड पार्ट में बता हैं तो जरूर प्लीज देखिए नहीं तो आपको ये questions doubtful लगेंगे और समझ में भी ने आया हो किसी को अगर जिसको समझ में आ गया है तो अच्छी बात है और प्लीज जिसको भी वीडियो हेलपफुल लगी है तो हमारे वीडियो को लाइक कर लिए और share कीजिए comment भी कीजिए बताईए ठीक है और हमारे चैनल को भी subscribe कर लिए चलिए तो मिलते हैं अब next वीडियो में तब तक के लिए थन्दवाद